Hello dear students and viewers, welcome back again Lakshya Classes. Today in this video lecture we are going to discuss about the co-curricular syllabus of B.A, B.Sc and B.Com third semester. प्रिय विद्यार्थियों, आज के इस लेक्चर में B.A., B.Sc, B.Com third semester में अनिवार्य पाठ्यक्रम के अंतर्गत एनईपी के अंतर्गत को Curricular के पाठ्यक्रम की चर्चा करेंगे। जैसा कि आपको आप सभी जानते हैं कि B.A., B.Sc, B.Com third semester में को Curricular के अंतर्गत आप सभी को Human Values and Environmental Studies का अध्ययन करना है। As all of you know that under the heading of co-curricular activities, co-curricular syllabus, all students of B.A, B.Sc and B.Com third semester have studied Human Values and Environmental Studies. इसको हिंदी में कहते हैं मानवीय मूल्य और पर्यावरण अध्ययन। मानवीय मूल्य और पर्यावरण अध्ययन जो कि प्रोग्राम क्लास, इससे आपको सर्टिफिकेट कोर्स मिलेगा। ईयर सेकंड है, सेमेस्टर थर्ड है। कोर्स का टाइटल है Human Values and Environmental Studies. पूरा सिलेबस जो है चार यूनिट में डिवाइड किया गया है। एक एक यूनिट का हम डिटेल डिस्क्रिप्शन करने चल रहे हैं। We are going to explain each and every units very well. अब हम बात कर रहे हैं जैसे क्रेडिट दो है, मैक्सिमम मार्क हंड्रेड है, पासिंग मार्क जो है चालीस है, मिनिमम पासिंग मार्क जो है वो फोर्टी है। ठीक है। Unit topics and number of lectures, unit first, second, third, four, topics है, number of lectures total thirty हैं। सबसे नंबर वन टॉपिक से फर्स्ट यूनिट के अंतर्गत पहला है Human Values. Human Values को कहते हैं मानवीय मूल्य, मानवीय मूल्य कहते हैं। इंट्रोडक्शन में होता है परिचय, वैल्यूज माने होता है मूल्य, करेक्टरिस्टिक का मतलब होता है विशेषताएं, टाइप्स माने प्रकार। ठीक है। मानवीय जो मानवीय मूल्य होते हैं, जो ह्यूमन वैल्यू वैल्यूज होती हैं, मानवीय मूल्य का परिचय, वैल्यूज मीन्स मूल्य, प्रकार और मुख्य विशेषताएं। आप सभी को फर्स्ट यूनिट के अंतर्गत मानवीय मूल्य के अंतर्गत मानवीय मानवीय मूल्य का परिचय, मानवीय मूल्य क्या होते हैं, मानवीय मानवीय मूल्य के प्रकार, developing values system in Indian organisation, भारतीय संगठन में मूल्य प्रणाली के प्रकार, developing values system in Indian organisation, इसका मतलब होता है भारतीय संगठन में मूल्य प्रणाली का विकास। वैल्यूज इन बिजनेस मैनेजमेंट, व्यवसाय प्रबंधन, व्यवसाय प्रबंधन में मूल्य, वैल्यूज बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन, मूल्य आधारित संगठन, trans culture human values in management, trans सांस्कृतिक ट्रांस सांस्कृतिक मानवीय मूल्य, ट्रांस सांस्कृतिक मानवीय मूल्य, या दूसरे शब्दों में कहेंगे प्रबंधन में, मैनेजमेंट में, प्रबंधन में ट्रांस सांस्कृतिक मानवीय मूल्य का महत्व। Swami Vivekananda philosophy of character building, Swami Vivekananda के दर्शन नैतिक निर्माण में, चरित्र निर्माण में स्वामी विवेकानंद की की फिलासफी का अध्ययन, चरित्र निर्माण में स्वामी विवेकानंद की चरित्र निर्माण में, या दूसरे शब्दों में कहेंगे विवेका स्वामी विवेकानंद का चरित्र निर्माण, स्वामी विवेकानंद का चरित्र निर्माण का दर्शन। Gandhi's concept of seven sin, Gandhi ji का सात पापों की अवधारणा, गांधी जी के सात पापों की अवधारणा। APJ Abdul Kalam views on role of parents and teacher, APJ Abdul Kalam का एपीजे अब्दुल कलाम का एपीजे अब्दुल कलाम का माता पिता और शिक्षकों की भूमिका पर दृष्टिकोण। आगे है नेक्स्ट पॉइंट, Human values and present practice, इसको कहते हैं मानव, मानव मूल्य और वर्तमान व्यवहारिक मुद्दे। Human values and present practice का मतलब है मानव मूल्य और वर्तमान व्यवहारिक मुद्दे। इसके अंतर्गत पढ़ना है इशूज, इशूज का मतलब होता है मुद्दे, करप्शन भ्रष्टाचार एंड ब्राइब रिश्वत, privacy, privacy policy in web and social media. इसका मतलब होता है वेब और सोशल मीडिया में, वेब और सोशल, वेब और सोशल मीडिया में गोपनीयता, या दूसरे शब्दों में कहेंगे वेब और सोशल मीडिया में गोपनीयता नीति, साइबर थ्रेट्स, साइबर खतरे, ऑनलाइन शॉपिंग ईटीसी। रेमेडीज, रेमेडीज का मतलब होता है उपचार, उपाय। यूके ब्राइबरी, यूके रिश्वत act, introduction to sustainable policies and practice in Indian economy. भारतीय अर्थव्यवस्था में अस्थायी नीतियों और प्रथाओं का परिचय। Introduction to sustainable policies and practice in Indian economy. इसका मतलब होता है भारतीय अर्थव्यवस्था में अस्थायी नीतियों और प्रथाओं का परिचय। नेक्स्ट है principle of ethics. Principle of ethics इसका मतलब होता है नैतिकता के सिद्धांत। Secular and spiritual value in management, प्रबंधन में धर्मनिरपेक्ष और आध्यात्मिक मूल्य। इंट्रोडक्शन परिचय, सेकुलर एंड स्पिरिचुअल वैल्यू आध्यात्मिक मूल्य, secular and spiritual values feature. इसका मतलब होता है धर्मनिरपेक्ष और आध्यात्मिक मूल्य और विशेषताएं। लेवल ऑफ वैल्यूज इम्प्लीमेंटेशन, मूल्य कार्यान्वयन। फीचर ऑफ स्पिरिचुअल वैल्यू, Feature of spiritual value, मूल्य कार्यान्वयन के स्तर। फीचर माने होता है लक्षण, फीचर का मतलब होता है लक्षण। फीचर ऑफ स्पिरिचुअल वैल्यू, इसका मतलब होता है आध्यात्मिक मूल्यों की विशेषताएं। अगला है कारपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसको कहते हैं कारपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व। नेचर प्रकृति, लेवल स्तर, फेजेज चरण एंड मॉडल्स ऑफ सीएसआर और कारपोरेट प्रशासन के नमूने, corporate governance, CSR and modern business tycoon Ratan Tata, Azim Premji and Bill Gates. इसका मतलब ये होता है यहाँ से सीएसआर की प्रकृति, चरण, मॉडल, कारपोरेट प्रशासन और आधुनिक बिजनेस टाइकॉन रतन टाटा, अजीम प्रेमजी और बिल गेट्स। सेकंड यूनिट है holistic approaches in decision making, निर्णय लेने में समग्र दृष्टिकोण, निर्णय लेना, डिसीजन मेकिंग, ठीक है। द डिसीजन मेकिंग प्रोसेस, इसको कहते हैं निर्णय लेने की प्रक्रिया। The Bhagavad Gita, Bhagavad Gita technique in management, प्रबंधन में तकनीकी, धर्म एंड होलिस्टिक मैनेजमेंट, धर्म और समग्र प्रबंधन। लास्ट में है डिस्कशन थ्रू डिलेमास, इसका मतलब हो दुविधाओं के माध्यम से चर्चा। Dilemmas in marketing and pharma organisation moving from public to private, इसका मतलब होता है विपणन में फार्मा संगठनों में दुविधाएं, विपणन और फार्मा संगठनों में दुविधाएं, सार्वजनिक से निजी एकाधिकार, सार्वजनिक से निजी एकाधिकार, public to private monopoly context का मतलब होता है सार्वजनिक से, सार्वजनिक से निजी एकाधिकार, कॉन्टेक्स्ट माने संदर्भ।
डिलेमा ऑफ प्राइवेटाइजेशन, निजीकरण की दुविधा। डिलेमा ऑन लिबरलाइजेशन, उदारीकरण पर दुविधा। Dilemma on social media, social media और सोशल मीडिया और साइबर सुरक्षा पर दुविधा। Dilemma on liberalisation, dilemma on social media and cyber security. इसका मतलब होता है सोशल मीडिया और सोशल मीडिया और साइबर सुरक्षा पर दुविधा। डिलेमा ऑन ऑर्गेनिक फूड, जैविक भोजन पर दुविधा। डिलेमा ऑन स्टैंडर्डाइज स्टैंडर्डाइजेशन, मानवीकरण पर दुविधा। डिलेमा ऑन क्वालिटी स्टैंडर्ड, गुणवत्ता मानकों पर दुविधा। ये हो गया आपका सेकंड यूनिट। उसके बाद आपको पढ़ना है केस स्टडीज। केस स्टडीज में आपको पढ़ना है जैसे जो थर्ड यूनिट है उसमें पर्यावरण से रिलेटेड चीज़ें आपको पढ़नी है। जैसे आपका थर्ड और फोर्थ यूनिट जो है, third and fourth unit that is totally related with the environmental issues. चौथा और पांचवा जो है वो पूरी तरह से आपके पर्यावरण से रिलेटेड है। इकोसिस्टम जिसको हम कहते हैं पारिस्थितिक तंत्र, कॉन्सेप्ट पारिस्थितिक तंत्र की अवधारणा, structure and function of ecosystem, पारिस्थितिक तंत्र पारिस्थितिक तंत्र की संरचना और कार्य, प्रोड्यूसर उत्पादक, कंज्यूमर उपभोक्ता, डिकम्पोजर अपघटनकर्ता, फूड वेब खाद्य जाल, फूड चेन खाद्य श्रृंखला, एनर्जी फ्लो ऊर्जा का प्रवाह, इकोलॉजिकल पिरामिड्स पारिस्थितिकी pyramid, conservation of biodiversity जैव जैव विविधता का संरक्षण, in situ and ex situ conservation of biodiversity, जैव विविधता का इन सीटू और एक्स सीटू संरक्षण, जैव जैव विविधता का इन सीटू और एक्स सीटू से कैसे हम संरक्षण करते हैं उसका अध्ययन करना है। Role of individual in pollution control, role of individual in pollution control, प्रदूषण नियंत्रण में इंडिविजुअल लेवल पर, व्यक्तिगत स्तर पर, व्यक्तिगत स्तर पर प्रदूषण नियंत्रण में प्रदूषण नियंत्रण में व्यक्तिगत स्तर की भूमिका।
यानी इंडिविजुअल लेवल पर हम कैसे पॉल्यूशन कंट्रोल कर सकते हैं, इसका अध्ययन करना है। ह्यूमन पॉपुलेशन एंड एनवायरनमेंट, मानव जनसंख्या और पर्यावरण का अध्ययन करना है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का अध्ययन करना है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब होता है क्रमिक विकास। सस्टेन, सस्टेन माने होता है मेंटेन करना, स्थिर करना। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब है क्रमिक विकास। India and UN sustainable development goal, Bharat और यूनाइटेड नेशन सस्टेनेबल माने क्रमिक डेवलपमेंट, डेवलपमेंट माने होता है विकासी, गोल माने उद्देश्य। भारत और यूनाइटेड नेशन की निरंतर विकासीय उद्देश्य, यानी भारत और जो यूएन है, यूनाइटेड नेशन है, उसके लगातार क्रमिक विकासी उद्देश्य क्या है, इसका अध्ययन करना है। Concept of circular economy and entrepreneurship, चक्रीय अर्थव्यवस्था और इंटर इंटर इंटरप्रीन्योरशिप के बारे में अध्ययन करना है। लास्ट यूनिट है नंबर फोर, इन्वायरमेंटल लॉ क्या है, पर्यावरणीय नियम क्या है। International advancement in environmental conservation, पर्यावरण संरक्षण में अंतर्राष्ट्रीय एडवांसमेंट क्या है, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर क्या एडवांसमेंट हुई हैं, क्या उपलब्धियां हुई हैं, क्या नई चीज़ें हुई हैं जिसकी वजह से हम पर्यावरण का संरक्षण कर सकते हैं। Role of national green tribunal, इसको कहते हैं एनजीटी। नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल की एयर क्वालिटी इंडेक्स में क्या भूमिका होती है, इसका अध्ययन करना है। Role of national green tribunal in air quality index. Last में है importance of Indian traditional knowledge on environment, पर्यावरण के संदर्भ में भारतीय व्यापारिक ज्ञान कहाँ और किस लेवल का है, इसके महत्व की चर्चा करनी है। यानी पर्यावरण के ज्ञान के संदर्भ में भारतीय व्यवस्था, भारत की यानी जो हमारी इंडिया है वो ट्रेडिशनल लेवल पर, व्यावसायिक लेवल पर, कमर्शियल लेवल पर पर्यावरण के बारे में क्या जानकारी है, उसके महत्व का अध्ययन करना है। We have to study about the traditional knowledge on environment and their importance with reference to the India. तो इतना ही आपको अध्ययन करना है। आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।
Thanks to all of you watching the video. Thank you. Channel को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको फर्दर नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। Thanks to all of you watching the video. Thank you.